स्वागत है दोस्तों आप सभी का हमारे चैनल Mobile Tech Deep में। दोस्तों आज हमारे पास आए हुए है जियो का फ़ोन, जिसमें सिम का जो सिंबल क्रॉस का सिंबल आ रहा है। अगर यदि आपके पास ऐसा कोई फ़ोन आ रहा है जियो का जिसमें सिम क्रॉस का सिंबल अगर आ रहा है तो आपको कैसे इसको रिपेयर करना, देख सकते हैं। ये जियो का ये एफ दो सौ बीस बी मॉडल है, इसमें सिम पे क्रॉस वाला सिंबल आ रहा है, सिम हमारा शो नहीं कर रहा है। तो इसको हम कैसे ठीक करेंगे, आइए जानते हैं इस वीडियो पे। तो दोस्तों चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आपको फ़ोन को पूरा ओपन कर लेना है और सिम को आपको निकाल लेना है। निकालने के बाद आपको सिम ट्रैक पे जो सिम ट्रे है उसमें आपको देख लेना कहीं से कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। आपको मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूं। तो पहले हम क्या करेंगे, पहले मीटर से हम चेक कर लेंगे कि इसमें जो पॉइंट है, जो सिम का जो पॉइंट है उसको हम एक बार चेक कर लेंगे कि उसमें जी आर आ रहा है नहीं आ रहा है। तो पहले हम इसको बजर मोड पे या डायोड मोड पे मीटर को सेट कर लेते हैं, बीप मोड पे। तो इसको चेक करने के लिए दोस्तों आपको क्या करना है, आपको प्लस वाला जो है प्लस को आपको रखना है ग्राउंड पे और माइनस में आपको चेक करना है दोस्तों। तो ये जैसे मैं इसको ग्राउंड में रख लिया और माइनस पे हम इसको जी आर लेंगे कि इसमें जी आर मीटर पे शो हो रहा है नहीं हो रहा है। इससे हमको ये पता चल जाएगा कि प्रॉब्लम कहाँ से है दोस्तों। तो आइए वीडियो पे बने रहें। जैसे इसमें देख रहे हैं हम यहाँ पर जी आर आ रहा है पाँच सौ चौदह के आसपास आ रहा है जी आर, मतलब ये हमारा लाइन ठीक है। और ये वाला पाँच सौ दस या सोलह के आसपास पाँच सौ सोलह आ रहा है, मतलब ये भी हमारा ठीक है। और लास्ट वाला जो पॉइंट है दोस्तों, इस पर कोई भी जी आर नहीं आ रहा है, जबकि इसमें भी लगभग तीन सौ से पाँच सौ के बीच आना चाहिए जी आर, लेकिन इसमें कुछ भी नहीं आ रहा है। और इधर के साइड पे देख रहे हैं तो इधर पे भी इधर पे भी जी आर आ रहा है और इसमें तो जी आर नहीं आता और लास्ट वाले में भी नहीं आएगा। मतलब हमारा जो प्रॉब्लम है दोस्तों ये तो इसमें तो नहीं आएगा आपका। हमारा जो प्रॉब्लम ये तीसरे वाला पॉइंट पे है, ये वाला, इस पॉइंट पे हमारा प्रॉब्लम है। तो हम इसको इसको हम टेस्टिंग करेंगे कि प्रॉब्लम कहाँ से है दोस्तों। तो पहले हम इसका लाइन चेक कर लेंगे। तो लाइन चेक करने के लिए दोस्तों आपको क्या करना है, पहले उसी पॉइंट पे आपको रखना है और ऊपर के साइड पे एक रेजिस्टेंस होता है, इसका कनेक्शन ऊपर से रहता है, ये यहाँ से, तो यहाँ से तो हमारा लाइन ओके है, ये हमारा बीप कर रहा है, मतलब ये हमारा लाइन ओके है, तो इससे हमारा दिक्कत नहीं है। मतलब यहाँ तक जो जी आर है वो नहीं आ रहा है। तो हम इधर के साइड पे देख लेते हैं, ये जो नीचे के साइड से जो पॉइंट है ये वाला तीसरा वाला, इससे यहाँ का कनेक्शन देखते हैं, ये भी हमारा ठीक है, यहाँ भी बीप कर रहा है, मतलब ये भी हमारा ठीक है।
अरे हाँ अंकल बताइए।
तो लाइन तो हमारा ओके है, लेकिन हमारा जो कनेक्शन है दोस्तों यहाँ पर जो जी आर आना चाहिए ऊपर से, जो यहाँ पर कहीं से ट्रैक ब्रेक है, इस कारण से ये जो प्रॉब्लम आ रहा है दोस्तों। तो हम इस वाला पॉइंट का सप्लाई हम कैसे पता करेंगे, कहाँ से जानेंगे कि कैसे इसका सप्लाई कहाँ से है। तो आइए वीडियो पे बने रहें, स्किप ना करें दोस्तों, नहीं तो आपको समझ नहीं आ पाएगा कि इसको हम कैसे रिपेयर करेंगे। तो इसके लिए आपको पहले ये वाला सील्ड को ओपन कर लेना है। ये सील्ड ओपन करेंगे और यहाँ पर हम आएंगे और देखेंगे यहाँ पर हमारा ये जो है ये सी पी यू जो लगा हुआ है <clears throat> मैं थोड़ा सा आपको जूम करके दिखा दे रहा हूँ। ये थोड़ा सा एक मिनट फोकस कर लेता हूँ मैं। हाँ, यहाँ पर जो ये बड़ी वाली आई सी जो लगा हुआ है उसके जस्ट नीचे में एक कैपेसिटर दिखा दिख रहा है दोस्तों। थोड़ा सा मैं अच्छा से इसको फोकस कर लेता हूँ, मैं आपको अच्छे से दिखा दे रहा हूँ। ये ये जो एक कैपेसिटर यहाँ पर दिख रहा है, ये बड़ा आई सी के नीचे पे, थोड़ा और जूम कर लेता हूँ, देख सकते हैं ये क्वालकॉम का इसमें सी पी यू लगा हुआ है। इसके नीचे एक जो ये कैपेसिटर लगा हुआ है, इसको इस साइड से आपको एक जंपर लेना है दोस्तों। ये सी पी यू के नीचे ये वाला इस साइड से आपको एक जंपर ले लेना है और इस जंपर को आपको वहाँ पर लगा देना है दोस्तों। जैसा कि इसको मैं आ, जल्दी से इसको मैं जंपर कर लेता हूँ, फिर आपको मैं एक बार चेक करके भी दिखा देता हूँ कि आ, कैसे लगाना है, क्या करना है। तो इसमें मैं थोड़ा फ्लक्स पेस्ट लगा लेता हूँ और इसमें जंपर वायर सोल्डर कर दे रहा हूँ इसमें। ये हमारा जंपर इधर का लग गया है और यहाँ से आपको यहाँ पे इसको कट करके यहाँ से आपको यहाँ सप्लाई आपको दे देना है दोस्तों। ये हमारा ये भी हमारा जंपर लग चुका है दोस्तों। ये हमारा ये लाइन हमारा ब्रेक है, इसलिए ये जो प्रॉब्लम आ रहा था दोस्तों इसलिए आ रहा था। तो एक बार हम इसको चेक करके भी देखेंगे। उसके बाद जैसा ये ठीक हो जाता है तो इसको अच्छे से आपको सेट कर लेना है ताकि कहीं से शॉर्ट ना हो। अच्छे से टेपिंग करके आपको इसको बिठा देना। अगर इस आ, हमारा सेट कंप्लीट हो जाता है, प्रॉब्लम जो सॉल्यूशन हो जाता है, तो उसको अच्छे से आपको जंपर कर लेना है। ऐसा नहीं कि ऐसे ही छोड़ के कस्टमर को दे देना है, तो अच्छे से टेपिंग कर लेना है। तो पहले एक बार हम जी आर भी चेक कर लेते हैं मीटर से कि हमारा जी आर यहाँ तक अब पहुँचा कि नहीं पहुँचा। तो एक बार देख लेते हैं। आपको प्लस ग्राउंड में रखना, देख सकते हैं दोस्तों तीन सौ थ्री सिक्सटी एट यहाँ पर शो कर रहा है, मतलब हमारा यहाँ पर अब जी आर आ चुका है। मतलब दोस्तों हमारा प्रॉब्लम हंड्रेड परसेंट सॉल्व हो चुका है। लेकिन हम एक बार चेक जब तक नहीं करेंगे तब तक हम कंफर्म नहीं हो पाएंगे कि हमारा जो प्रॉब्लम था वो ठीक हुआ कि नहीं। तो इसके लिए दोस्तों आपको फिर से फ़ोन को पूरा पैक करके सिम को लगा लेना है और एक बार ऑन करके देख लेना है कि अब हमारा इसमें सिम शो कर रहा है नहीं कर रहा है, तभी समझ में आएगा। तो दोस्तों अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को भी दबा दें। देख सकते हैं हमारा ये जियो का सिंबल आ चुका है, मतलब हमारा नेटवर्क आ चुका है दोस्तों, प्रॉब्लम हमारा सॉल्व हो चुका है।
और एक बार मैं इसमें कॉल करके भी चेक करके दिखा दे रहा हूँ कि कॉल हमारा लग भी रहा है। और दोस्तों ऐसे ही रिलेटेड वीडियोस हमारे चैनल पे बहुत सारे डले हुए, वहाँ पर भी जा जा कर के आप देख सकते हैं। और दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगे तो एक प्यारा सा कमेंट कर दें ताकि मुझे मोटिवेशन मिले और मैं आप लोग के लिए नए नए वीडियो बना के लाते रहूं। तो अभी के लिए इतना ही, thanks.